सामु अलेकूम मैं हूँ इर्फान खान और आप देख रहे हमेशा की तरह भी रहिमत गुरूप यूटिव चैनल आज आपके लिए पांच मरले का लगजरी नियो ब्रेंड हाउस लेके आया हूँ वीडियो को आपने एंड तक देखना है चैनल को सब्सक्राइब करना है इसके लावा हमारे फेस्बुक पेज को भी आपने लाइक लाजमी करना है तो इस वक्त हम डबल ए ब्लॉक के अंदर हैं सेंट्रल पारक हाउसिंग स्कीम है और यह 40 फीट वाइड रोड है आप देख सकते हैं और यहां पे पांच मरला के घर्ज बने हुए हैं बहुत सारे घर बने हुए हैं तो वीवर्ज यह बहुत टीवी लाउंच दो किचन तमाम चीज़ें यहां पे मौजूद हैं और सेंट्रल पारक हाउसिंग स्कीम के अंदर यह घर वाक्या है फिरोस्पर रोड की सबसे बड़ी हाउसिंग स्कीम है इस सुसाइटी के अंदर 6000 पलस घर बने हुए हैं तो यह घर फार सेल है बहुत ही इसके लावा जैसे अंदर इंटर होते हैं तो आप यह देख सकते हैं निश पर काम हुआ है निश बनी हुई है और मैं गराद से सीड़ियां उपर की तरफ जा रही है सॉलिड डॉर यूज किये गए हैं तो विवर्ज यह आप देख सकते हैं टीवी लाउंच बहुत ही खुबसूरत टीवी लाउंच बनाया गया है शेलिंग डिजाइन आप देख सकते हैं बहुत ही खुबसूरत यह डाइनिंग एरिया पाउडर ग्रॉम शेडियों की नीचे और यह मास्टर बैडरॉम वाल डिजाइन पेपर और यह आप देख सकते हैं अटैच बातरों कमाउट की फिटिंग टाइल्स पूरे वाच रोम के अंदर कंप्लीट और वैंटी शावर हर रोम के अंदर कबर्स लगाई गई हैं और यह बहुत ही खुबसूरत ग्राउंड फ्लॉर पे किचन स्टोव एक्जास्ट होड़ तमाम कैबनेट्स यूबी शीट यूज की गई है पानी का कुनेक्शन मुजूद है टीवी लाउंज से सीडियां उपर की तरफ चारी हैं फर्स फलॉर का टीवी लाउंज का व्यू आप देख सकते हैं उपर के फलॉर पर दो बैडरूम है और बैडरूम से आप पारक का व्यू कर सकते हैं बैक साइड पर पारक का व्यू आप देख सकते हैं और फिरोजबूर रोड भी बिलकुल सामने हैं यह घर डबल ए ब्लॉ है डबल ए ब्लॉग के बिल के अंदर ये है पार्क नजदीक तर है हॉस्पिटल तमाम चीजें नजदीक तर है यह दूसरे बैडरूम का व्यू आपको में दिखाऊंगा बहुत ही खुबसूरत वाल पेपर शेलिंग डिजाइन और ये टेरस का व्यू आप देख सकते हैं निश के अंदर डिजाइन बहुत ही खुबसूरत और ये च्छत से व्यू मैं आपको मैं दिखाऊंगा देता हूं ये स्ट्रीट 40 फीट वाइड और ये उपर वाले पॉर्शन का किचन आप देख सकते हैं बहुत ही खुबसूरत किचन और ये सीड़ियां ओपर की तरफ मम्टी की तरफ जा रही हैं उपर स्टोर रूम और वाच रूम उपर बना हुआ है अब हम उपर छट पे आ आ चुके हैं ये वाच रूम उपर कर सकते हैं और यह आप डवल ए ब्लॉक किया व्यू देख सकते हैं सेंट्रल पारक हाउसिंग स्कीम के अंदर यह घर वाक्या है तो विवर्ज इस घर के अंदर बिजली के कुनेक्शन मुझूद है पानी का कुनेक्शन मुझूद है और इसके लावा गैस की अपलाई हो चु ओन्धूदो का है बिजली मुझूद है पानी का कुनेक्शन मुझूद है तो यहां से अगर आप इस घर की सहुलयात की बात करें तो विवर्ज अगर गैस के around सवहुलयात की अगर हम बात करें तो इसके करीब तर hospital ऐल जेस स्कूल और इसके लावर यहा पर प्रपार्क मेस तो यहां से गेट नमबर थरी जो इसका बनाया गया है वो भी करीब तर है तो यह घर आपको न्यू लग्जरी हाउस जो है एक किरोड पचीस लाख रुपे में मिलेगा हिम्मत गुरुप आपको यह दे रहा है और हमारा बुकिंग ऑफिस जो है सेंट्रल पारक के मेन सकते हैं तो यह घर आपको मिल सकता है लग्जरी हाउस एक किरोड पचीस लाख रुपे में कैश प्राइज होगी ट्राइट रांस्पर फाइल होगी और इस घर के उपर लॉन भी निकल सकता है आप लॉन भी अप्रूव्ट करवासा क्योंकि यह एल्डिस अप्रूब्ड ह सेंट्रल पारक के अंदर लॉन भी अप्रूवड हो जाता है हर प्लाट पर हर घर पर तो हमारी वीडियो को आप देखते रहे हैं लाइक करें सब्सक्राइब करें थैंक यू सो मच